यह दियारती दोस्तों कल आपसे जो बात्चीत की थी आज उससे थोड़ा आगे की बात आपसे करूँगा आज मेरे साथ एक संकट यह है तो मुझे यहां से निकल कर ठाना तक जाना है ठाना में 9 बजे से मेरा व्याक्षान है और यहां से ठाना पहुँचने में कम से कम 40-45 मिनिट का समय लगता है तो आज आपके बीच में कुछ ज्यादा बात कहने की परिस्थिती में नहीं हूँ कल जितना लंबा व्याक्षान चला था आज का व्याक्षान उसका करीब करीब आदा चलेगा मैं कल के व्याक्षान में आपसे कह रहा था कि आप स्वदेशी अपनाएं और भारत की अर्थ विवस्था को बचाएं भारत की आज़ादी को बचाएं भारत की आज की परिस्थिती से भारत को बाहर निकालने में मदद करें लेकिन एक संकत हमारे देश का ऐसा है कि जादा से जादा स्वदेशी सामान हम अपनाना तो चाहते लेकिन जादा लोग ऐसा कहते हैं कि राजी भाई स्वदेशी सामानों का प्रचार नहीं होता लोगों को मालूम नहीं है लोगों को माहिती नहीं है कि स्वदेशी सामान क्या है जिसको हम खरीच सके हैं उसका कारण क्या है उसका कारण ये है कि परदेशी कमपनियों के सामानों का बहुत प्रचार होता है परदेशी कमपनियों के सामानों का सबसे ज़्यादा प्रचार होता है टेलिवीजन पर आप सबेरे से लेकर शाम तक किसी दिन एक टेलिवीजन का कोई चैनल खोल कर बैठ जाएए और आपको पता चलेगा कि परदेशी कमपनियों के किसी सामान का जाहिराद कम से कम सो बार आएगा खूरे दिन हैं हम चाहते हैं कि हम कोई फिल्म देखें लेकिन सीरियल के बीच में जाहिरात गुसा जेते हैं फिल्मों के बीच में जाहिरात गुसा जेते हैं पांच मिनट का सीरियल दिखाएंगे उसके बाद पांच मिनट जाहिरात दिखाएंगे दस मिनट तक फिल्म दिखाएंगे उस तो फिर हमारे इस्म्रती में वो बैठ जाते हैं और हम कभी जब बाजार में जाते हैं तो हमको टूथपेस्ट के नाम पर सिर्फ कॉल गेट यादाता है या साबून के नाम पर सिर्फ लाइफ बॉय यादाता है या वेजिटेबल ओयल के नाम पर सिर्फ डालडा यादाता है जबकि 50 तरह के vegetable oil भारत में बिखते हैं, 50 तरह के toothpaste भारत में बिखते हैं, लेकिन toothpaste माने call gate, साबुन माने lux या life boy, या vegetable oil माने dalda, या cigarette माने सिर्फ विल, तो ये हमारी एक बड़ी भारी कमजोरी है, और ये कमजोरी हर व्यक्ति में होती है, मेरे अंदर भी है, आपकी अंदर भ प्रदेशी कमपनिया उठाती है, तो अगर एक जूट किसी के सामने बोला जाए, एक बार, फिर दो बार, फिर तीन बार, फिर दस बार, फिर पचास बार, फिर सो बार, तो लगता ये ही सच है, आपने सुना होगा एक पंच तंतर की कहानी, एक ब्राम्मन था, वो बकरी लेकर जा रहा था, जो बकरी लेकर जा रहा था, ब्राम्मन तो रास्ते ने उसको चार चोर मिले, चोरों ने ये योजना बनाई ही कि इसकी बकरी कैसे चीनी जाए, तो एक चोर ने कहा, कि मैं जैस नहीं बकरी है। अरे उसने का तुमारा दिमाग खराब हुआ है। ये कुट्ता नहीं है बकरी है। ये बहत शुरू हो गई। उस ब्राममन और चौर के लीच में। दस मिनद तक वो बहत करने के बाद चौर चला गया। उसके थोड़ी देर के बाद ब्राममन आगे बड़ा फिर दूसरा चोर आ गया उसने का ये बकरी को लेके का गा रहे हो तुम उसने का भाई ये बकरी नहीं है कुटा है फिर उसने का नहीं ये कुटा नहीं है बकरी है फिर उसने का नहीं ये कुटा नहीं है बकरी ऐसे करके फिर बहस हुई दस मिनट तक फिर बैस चली फिर वो दूसरा चौर आगे चला गया फिर दस मिनट चला वो ब्राम्मन बकरी को लेके फिर एक तीसरा चौर आया फिर उस तीसरे चौर ने का ये बकरी को लेके का वे आते हो तुम तो ब्राम्मन को अपने दिमाग पे शक हो गया कि कहीं सच में मैं पागल तो नहीं हूँ मैं समझ रहा हूँ जिसको बकरी सब कहते हैं यह कुटा है एक आदमी ने कहा दो आदमी ने कहा भी तीसरा भी कह रहा है कि यह कुटा है हो सकता है मुझसे कोई गल्टी हो गई हो जब तीसरा चोर उसको ये बोल कर गया कि ये कुस्ता है बकरी नहीं है तो उसके मन में शंका पैदा हो गई कि मैं शायद कहीं भूल कर रहा हूँ अभी जब वो दस मिनिट और आगे बढ़ा तो चौथा चोर आ गया कहले लगा अरे बेवकूफ आदमी ये कुस्ते को लेके तू कहा जाता है इसको यहीं फेख दे तो ब्रामवन को लगा कि बाद बिलकुल पत्की है मेरा दिमाग खराब हुआ जो मैंने कुस्ते को बकरी समझा और ब्रामवन ने वो बकरी फेख दी और वो चारो चोर उस बकरी को उठा के बाद गए समझने आया क्या मतलब है इस कहानी का इस कहानी का मतलब है कि एक जूट एक बार बोला गया दो बार बोला गया तीन बार बोला गया फिर चार बार जब बोल दिया गया उसको तो सुनने वाले को लगा कि शायद यही सच है अब हमारी मुश्किल क्या है? कि टेलिवीजन रोज यही धंदा करता है सबेरे से शाम तक टेलिवीजन पचास बार जूट बोलेगा सौ बार जूट बोलेगा आप बार बार वो जूट देखते हैं लगातार देखते हैं कई बार देखते हैं तो आपके मन में बैठ जाता है कि शायद यही सच है जैसे उदारण के लिए टेलिवीजन में कहा गया कॉल गेट करने से सास की बद्बु दूर होती है आपने एक बार सुना फिर दूसरी बार कहा कि कॉल गेट करने से दातों में सलन दूर होती है आपने फिर सुना फिर शाम तक आपने 20 बार सुना कि कॉल गेट करने से सांस की बद्बू दूर होती है दातों की सलन दूर होती है सांस की बद्बू दूर होती है दातों की सलन दूर होती है अब आपने अगर एक साल तक लगातार इसको सुन लिया तो आपको लगेगा बात बराबर है अभी कॉल गेट ही करना चाहिए तो सांस की बद्बू भी दूर होगी दांसों की सलन भी दूर होगी आप कॉल गेट खरीद लाएंगे और ये परदेशी कंपनिया क्या करती है कि आपको कई तरह से अपना जाहराब दिखाती है एक बार तो वो टेलिवीजन पर दिखाएंगे फिर आप अगर अपने घर से बाहर निकलेंगे किसी सरक पर जाएंगे तो नहां बहुत बड़े होडिंग पर लिखा होगा सांस की पत्रिका पढ़ेंगे पत्रिका का पन्ना उल्टेंगे वहां पर भी यही लिखा होगा सांस की बद्बू दातों की सरक अब आपने टेलिवीजन पर सुना फिर अख़वार में पढ़ा फिर पत्रिका में पढ़ा फिर सरक पर गए तो आपने होडिंग में पढ़ा फिर अब जाएंगे दुकान पर तो कहेंगे कॉल गेट दे दो बस यहीं पर विदेशी कमपनी का दंदा चालू हो जाएगा तो मैंने कल के लियाक्षान में कहा कि हम तब लोग परदेशी कमपनी का सामान खरीबना बंद करें और मुझे बहुत खुशी हुई कि सब ने खड़े होकर उसका संकल भी लिया लेकिन अब हमारी परेशानी ये है कि परदेशी कमपनी का माल बिकना तब बंद हो जब टेलिविजन पर परदेशी कमपनीों का जाहिराथ बंद हो और ये टेलिविजन पर परदेशी कमपनियों का जाहिराथ कैसे बंद हो सकता है इसके दो रास्ते है एक रास्ता तो ये है कि हमारे जैसे लोग टेलिविजन के ऊपर मुकदमा करें केस करें, सुप्रीम कोर्ट में जाएं, हाई कोर्ट में जाएं और उस मुकदमे में हम टेलिविजन को हराएं और उसके बाद ये केस हम जीते हैं उसके बाद ये बंद हो जाएं एक तो रास्ता ये हैं और हम इस रास्ते को अपना रहे हैं इस तमें हम लोग आजाबी बचाओ अंगोलन की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में एक केस लग रहे हैं और हमारे केस का जो आधार है वो ये कि जितने जाहिरात आते हैं टेलिविजन पर सब जूटे एक भी जाहिरात सही नहीं होता और बार बार जाहिरात में जो जूट दिखाया जाता है उसी जूट को देख देख कर लोगों का दिमाग खराब होता है और लोग परदेशी माल खरीच कर लाते हैं तो हमने केस किया हुआ है इसके अलावा टेलिविजन पर जितने जाहिरात आते हैं उनमें जूट के अलावा बहुत सारी उल्टी सी भी बातें भी बताते हैं जो विग्यान के बिल्कुल उल्टी है जो हमारे सबसे से बिल्कुल उल्टी है तो विग्यानिक टाके उल्टा पर चार भी टेलिविजन करते है और ऐसे करकर के 4-5 आधार पर हम लोगों ने मुकदमा किया है पहले मुकदमा हमने किया था दिल्ली की लोर कोट में, निशली अदालत में, जिला अदालत में वहां हम जीत गए, फिर उसके बाद हाई कोट में गया, वहां भी हम जीत गए अभी सुप्रीम कोट में चल रहा है ये मुकदमा अगर हम जीत जाएंगे तो सारे टीवी चैनलों पर जाहरात आना बंद हो जाएंगे ये तो एक रास्ता है लेकिन हम हार भी सकते क्योंकि जिन परदेशी कमपनियों के खिलाफ हमने मुकदमा किया है उनके पास करोडों करोडों रुपए की संपत्ती और हमारे पास इतना भी पैसा नहीं है कि हम हमारे वकील को फीस दे सके हमारा वकील मुक्त में लड़ता वो गहता है राजी बाई आप ये अपने लिए थोड़ी लड़ रहे हैं और भी तो जरूरी नहीं कि हम जीती जाएं हार भी सकते हैं तवाप पूझेंगे राजी बाई फिर क्या करें तो एक दूसरा रास्ता भी है दूसरा रास्ता क्या है आखिरकार हम मुकद्मा जो कर रहे हैं और इस मुकदमे में हम कल को जीतेंगे तो निकलेगा नतीजा यही न कि टेलिविजन पे जाहरात आना बंद हो जाएगा माननीजे ये मुकदमा ना भी हो तो भी टेलिविजन का जाहरात बंद हो सकता है आप पूछेंगे वो कैसे आपके घर में जो टेलिविजन का स्विच है उसको off कर दीजे, बंद हो गया समझने आया? अब हम case करेंगे, case जीतेंगे उसके बाद TV का वो बंद होगा इससे अच्छा ये है remote control आपके हाथ में switch off कर दीजे, बंद हो गया हो गया के नहीं? अब उसके लिए Supreme Court जाने की च्या जरूरत है? तो यह जो दूसरा राफ्ता है, यह बहुत आसान है क्योंकि इसका control हमारे हाथ में है हम चाहें तो टेलिविजन का switch off कर सकते हैं हम चाहें तो टेलिविजन का plug निकाल सकते हैं हम चाहें तो अपने घर का cable connection काट सकते हैं हम चाहें तो TV का तार काट सकते हैं हमको कोई रोकने वाला है क्या अपने घर का टीवी का टार काटे कोई रोकने आएगा क्या आपको अपने रिमोट कंट्रोल से टीवी का स्विच आप करें कोई मना करने आएगा आपको तो ये तो बहुत आसान काम है तो इसको कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं अरे का switch off करें क्यों कि ये television जाहरात नहीं दिखाता जूट बोलना दिखाता और ये television जाहरात के माध्यम से लगाता जूट बोलता रहता कितना बला बला जूट बोलता है television मैं आपको एक उधारन देता हूँ television पे एक जाहरात आता उसमें कहते हैं life boy है जहां अब इले बताओ तुम लोग कि अगर तंदुरुस्ती life boy से आती है तो भोजन क्यों करते हो ऐसा करो कल से भोजन करना बंग और एक-एक life boy खरीदो और दिन में ददस बार लगाओ तंदुरुस्ती बनेगी नंग बनेगी तो तुरिये टीवी कैसे कहता है तंदुरुस्ती है वहाँ life boy है जहां जूट है ना अचा पिर एक दूसरी बात सुनो television क्या कहता है एक खिलाडी है वो फुटबॉल खिलना नहीं जानता जब life boy लगा के फुटबॉल खिलने जाता है तो champion हो जाता अभी तुम लोग मुझे एक बात बताओ कि अगर life boy लगाने से खिलाडी champion होता तो भारत की फुटबॉल टीम अभी क्यों नहीं खेली विशुकप हुआ था अभी फ्रांस में विशुकप हुआ था फ्रांस नाम के देश में फुटबॉल का विशुकप हुआ था उस विशुकप में भारत ही नहीं खेला बाकी सब खेले चीन खेला, जापान खेला, जर्मनी खेला, अमरीका खेला, स्वीडन खेला, केमरून खेला तुमको मालूम है केमरून कितना वड़ा देश है ये जो गोवंडी गाउं है न इसका आधा तुमारे गाउं का आधा है एक देश उसका नाम है केमरून वो खेला फुटबॉल के नैच में और हम 98 करोड की आवादी वाले खेले ही नहीं क्यों नहीं खेले, लाइफ बॉई नहीं था अगर हर खिलाडी को एक एक लाइफ बॉई दिया होता तो चेंपियन तो हम ही बन जाते, बनते की नहीं बन जाते, तो ये टीवी जूट बोलता है अभी मैं एक तीसरा उदारण देता हूँ टीवी देखो कितना जूट बोलता है, टीवी कहता है लाइफ बॉई मेल में छुपे किटाणूओं को धो डालता टीवी कभी ये नहीं कहता है कि लाइफ बॉई मेल में छुपे कितनूओं को मारता है हमेशा कहता है धो डालता इसका मतलब क्या है? जो कितनूओं मेल में छुप गए हैं इनको धो पौचकर और तंदुरुस्त बनाता अभी तुमको मैं एक माहिती देना चाहता हूँ कि यूरोप के देशों में लाइफ बॉई बिखता है खासकर हॉलेंड में काफी बिखता है लेकिन वहां लाइफ बॉई को कहते हैं कार्बोलिक सोग और उस पर अंग्रेजी में लिखा होता है अनली फॉर डॉण समझ में आया मैंने क्या बोला लाइफ बॉई ऐसा साबुन है जिसके यूरोप में सिर्फ कुटे नहाते हैं अभी उस साबुन पे तुम नहा रहे हो अगर नहा रहे हो तो सोच लो क्या हो रहे हो तुम ये तो कुटों के नाने वाला साबुन है इससे हमको नाना चाहिए तो इसलिए लाइफ बॉई भी बन करो और टीवी का जाहरा भी बन करो देखा तुमने टीवी कितना पागल बनाता कितना जूट बोलता और ये बात लाइफ बॉय है जहां तंदृूस्ती है वहाँ पिछले पचास साल से बोल रहा है टीवी तीवी बोलता था अभी 14-15 साल से तो उसके पहले ये जाहरा सिनेमा में आता था उसके पहले ये जाहरा तक्वार में आता था पत्रिकाओं में आता था इसलिए मैंने तुमको कहा कि टीवी तो बहुत जूट बोलता है तो ये जूट बोलने वाला टीवी इसको देखना चाहिए हमको तो ये कहा गया है कि जूट कभी देखो मत तो टेलिविजन तो जूट ही दिखा रहा है तैसे मैं तुमको एक दूसरा उधारन देता हूँ तेलिविजन देखो कितना जूट बोलता है तेलिविजन में एक जहरात आता है कॉम्पलान का उसमें एक छोटा सा बच्चा कहता है I'm a Komplon Boy कहता है फिर एक छोटी सी बच्ची कहती है I'm a Komplon Girl अब इसका मतलब समझो I am a complon boy मने मैं complon का लड़का हूँ फिर वो बेटी कह रही है मैं complon की लड़की हूँ अभी तुमको मालू मैं complon क्या है complon है टिन का डिबबा अभी ये बताओ टिन के डिबबा के लड़का लड़की हो सकते ऐसा तुमने कभी देखा है दुनिया में कहीं सुना है तुमने तो ये टीवी में कहां से आ गया जूट है ना तो जूट देखना चाहिए तो टीवी देखना चाहिए कौन कर नहीं देखेगा आथ उठाओ जरा आँ शाबाज बढ़ जाओ ये टीवी सिर्फ जूट दिखाता है जूट की अलावा कुछ दिखाता ने ऐसे मैं तुमको एक तीसरा उधारण देता हूँ टीवी में एक जायरात आता है उसमें दिखाते हैं एक पेन है उसका नाम है राटो मैक क्या कहते हैं लिख से लिख से अरे वाँ एसा भी पेन आता है दुनिया ने जिससे लिख से लिख सम हो जाएं एसा पेन आता है दुनिया में तो जूट एक नहीं तो जूट देखने चाहिए ऐसे देखो टीवी पर जायरात आता उसमें दिखाते हैं Fair and Lovely क्या कहता है गोरे पन की क्रीम अभी टीवी रोज कहता है Fair and Lovely गोरे पन की क्रीम Fair and Lovely गोरे पन की क्रीम अभी तुम लोग मुझे ये बताओ कि अगर Fair and Lovely लगाके सब गोरे हो जाते तो दक्षिर भारत में तो कोई काला नहीं होना चाहिए अभी तर ऐसा हो सकता है Fair and Lovely लगाके गोरे हो सकते हैं सब तो दिरिया गलत है कि नहीं तो गलत बाद देखनी चाहिए तो इसलिए टीवी देखना बन करोगे इसलिए भी टीवी देखना बन कि उससे भी बरबर जूट दिखाता है ये टीवी टीवी में क्या क्या जूट दिखाते है टीवी में एक जायरात आता है वो कॉल गेट का कॉल गेट के जायरात में क्या दिखाते हैं दो पती पत्नी साथ साथ चलते तोड़ी एर के बाद पत् Initi मूझ फेर लेती किस से? अपने पती से क्या बोलती है? कैसे कहूं इनकी सांस में बद्बू आती? उसकी सहीली कहती है सांस में बद्बू? चल मेरे साथ दोनो डॉक्टर के पास जाते हैं जब्टे साथ क्याते हैं, अरे, कॉल्गेट का सुरक्षा चक्र तो अपनाया नहीं, आसमों बद्बूत आएगी, तो उनकी पत्नी कॉल्गेट खरीद लाती है, अपने पती को कहती है कॉल्गेट घसो, तो पती महुद है कॉल्गेट घिसते हैं, कॉल्गेट करने के बाद द अभी नज़्दी काएंगे अब इससे वड़ा पागलपन है दुनिया में बारतिय संस्कृती में कहते हैं पती-पती का रिष्टा परसपर प्रेम परसपर विश्वास परसपर सद्भाव पिटिका होता ये टेलिविजन कहता है नहीं कॉल गेट पेस्ट पिटिका हुआ इसल टेलिविजन एक जायरात आता है चिकले इसकी जोलियों का अब उसमें क्या भिकाते हैं एक लरका है दिखने में बहुत ही गंदा मोटा ताजी एकदम शकल से बहुत ही बेवकू वह चिकलेट की गोलियां लेके आता है और एक बहुत सुन्दर सी लरकी को वह गोलियां दे उसके बाद लड़की उसके पीचे पीचे चल देती इसका मतलब तमस्था भारत की सुन्दर लड़किया इतनी फालतू है क्या जो चिकलेट्स की गोली पर किसी के भी पीचे चल देती तुमको मालूँ है इससे बड़ा महिलाओं का कोई दूसरा अपमान नहीं है ये रोज चेलिवीजन हमारे देश में इसी तरह की उल्टी उल्टी बाते दिखाता है तो मैंने तुमको पहले कहा कि इसलिए टीवी नहीं देखना चाहिए क्योंकि ये सब जूट दिखाता है चित्रहार तो आता है वो तो देखेंगे या तो उसमें फिलिप टॉप्टेन आता है वो तो देखेंगे अभी कॉलगेट टॉप्टेन आता है वो तो देखेंगे अभी तुम बताओ ये देखो चित्रहार फिलिप टॉप्टेन कॉलगेट टॉप्टेन ये सब फाल्टू क कारिक्रम इसमें क्या आता है कुछ गीत आते हैं गाने आते हैं और ऐसे घटिया घटिया गाने आते हैं ऐसे रद्धी रद्धी फालतू के गाने आते हैं जो कभी देखने नहीं चाहिए उनारण के लिए उसमें गीत आता है चोली के पीछे क्या है या ऐसे गीत आता है चीज फाल्तू के गीत देखने चाहिए और ये फाल्तू के गीत ऐसे हैं जिनका कोई मतलब नहीं है एक एक से ऐसे ऐसे फाल्तू के गीत लिखते हैं हिंदुस्तान में और उनको सिनेवा में भर भर के दिखाते हैं जिसका कोई मतलब नहीं है और ये सब गंदे गंदे गीत गंदे गाने देख देख कर, हम लोग फिर उसी को गाते हैं, फिर उसी तरह का शरित्र हमारा दीरे दीरे बनता चला जाता है तुमको मालूम है बगत सिंग कौन सा गीत गाता था बगत सिंग गाता था मेरा रंग दे बसंती शोला किस विध्यार्थी को ये गीत पूरा आता है किसी को नहीं आता और अभी मैं पूछूँ आती है क्या खंडाला किसको आता है देखो कितने हाथ उठा दिये मेरा रंगदे वसंती चोला किसी को नहीं आता जो आना चाहिए गीत वो नहीं आता और जो नहीं आना चाहिए वो हम सब जानते हैं हमारा दिमाग खराब हो रहा है इसलिए मेरा तुमसे दूसरा भी निवेदन है कि ये फॉल्टू के गटिया गटिया गीट देखने बन करो तुमको मैं एक बहुत मारमिक बात पूछना चाहता हूं मानलो तुमारी माताजी तुमारे साथ बैठी है और टेली वीजन पे गीत आता है चोली के तीछे क्या है अपनी मा के साथ बैठ कर ये गीत देख सकते हो मानलो तुमारे साथ तुमारे पिताजी बैठे है और गीत आता है चीज बड़ी है मस मस देख सकते हो उतने पिताजी के साथ बैठ कर मालो तुमारी बड़ी बहन तुमारे साथ बैठी है और गीत आता है आती है क्या खंडाला देख सकते हो तो जो गीत हम हमारी मा के साथ नहीं देख सकते जो गीत हम हमारे पिताजी के साथ नहीं देख सकते जो गीत हम हमारी बहन के साथ बैठ कर नहीं देख सकते वो गीत टीवी पे क्यों देखें? समझने आया? इसलिए चित्रहार देखना बंद करोगे? फिलिस टॉप 10 बंद करोगे देखना? कौन-कौन बंद करेगा, हाथ उठाओ अभी हाथ नीचे कर अभी एक तीसरी बात और समझाता हूँ कुछ बच्चे हैं साब बोलते हैं कि राजी भाई आपकी बात समझ में आई अभी हम चित्रहार नहीं देखेंगे ये फाल्टू के गीत नहीं देखेंगे लेकिन कुछ बच्चे कहते हैं उसमें अच्छे-च्छे सीरियल तो आते हैं अभी क्या सीरियल आते हैं शांती है, स्वाब इमान है, तारा है, बनेगी अपनी बात हम पाँच, अमान है, सब सीरियल फल तुके एक भी सीरियल ऐसा नहीं है, जिसमें कुछ भी काईदे की बात आती है देखो हर एक सीरियल में क्या आता है पती-पती के जगडे, बाप-बेटे के जगडे, परोसियों के आपस में जगडे बाई बहन के जगड़े, मा बेटे के जगड़े, मा बेटी के जगड़े, बाप बेटी के जगड़े, बाप बेटे के जगड़े, बिजनिस पार्टनर के आपस में जगड़े, कोई किसी को मरवा रहा है, कोई किसी के गर में चोरी करवा रहा है, कोई किसी के गर में डकेती ड पाता थी और ऐसे उसे जग़डें दिखाते हैं जनके बारें कभी कविकल पनावी नहीं कर सकते हैं तुम लोग मुझे बहुत इमानदारी से बताओ कि स्वाभ़़़यमाण नाम के सीरियल जिस सब्सक्राइक जर्जाच कर दा दे टे हैं वैसे तुम्हारे घर में ये तो देखने लाइक नहीं है, और ऐसे सब सीरियल फाल चुके, और हर एक सीरियल में क्या दिखाएंगे, किसी की पत्वी किसी के साथ भाग गई, किसी का पत्वी किसी के साथ भाग गया, किसी का प्रेमी किसी के चक्कर में फच गया, किसी की प्रेमी का किसी के चक्कर में फ आत उठाओ पिर अभी आत्मी शक्रों कुछ लोग ऐसा गहते हैं राजीद भाई उसमें कुछ धार्मेक सीरियल भी तो आते हैं अभी जैसे ओम नमें शिवाय है वीर हनुमान है श्री करश्न है अभी देखो यह जितने धार्में शिवाय आता है मानलो ओम नमें शिवाय आता है हम उसको बैठ के देखते हैं हम इसलिए देखते हैं कि उसमें शंकर जी पारवती का किस्ता आता है अभी शंकर जी पारवती पे हमारी बहुत श्रब्दा है इसलिए हम उसको बैठ कर देखते हैं लेकिन जैसे ही दस मिनित शंकर जी पारवती क फिर घुसा देंगे जाहरा, फिर दस मिनट किस्ता आएगा, फिर घुसाएंगे जाहरा, आदा गंटे के सीरियल में पंदरो मिनट आपको किस्ता दिखाएंगे, पंदरो मिनट जाहरा दिखाएंगे, और सीरियल खदम होने के बाद अगर मैं पूछू कि तुमने क्या देखा तो तुमको मालूम नहीं कि क्या देता किसी को याद नहीं होता कि हमने ये देखा क्यों नहीं याद होता क्योंकि बार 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 जो जाहरात उन्हों ने दिखा दिया हमको उस जाहरात के कारण हमको TV का कोई किस्वा याद ही नहीं रहता तो क्या फाइदा देखने से से ऐसे ही कुछ बच्चे कहते हैं राजी भाई उसमें शक्तिमान भी तो आता है अभी देखो शक्तिमान ऐसा सीरियल है जो पूरी दुनिया में सबसे फाल तू अभी तुम मुझे ये बताओ कि शक्तिमान नाम के सीरियल में जो शक्तिमान है वैसा तुमारे महले में है तुमारे गली में है तुमारे गाओं में है तुमारे देश में है तो तुर टीवी में कहां से आया ये शक्तिमान टीवी में कहां से आ गया हमारे देश में नहीं हमारे गली में नहीं हमारे महले में नहीं हमारे गाव में नहीं तो T.V में कहा से आया कब हम अगये जूत है एक भी सच नहीं है लेकिन हमारी तकलीज क्या है कि हम यही जूत बार बार देखते हैं तो फिर पागल हो जाते है तुम को मैं एक तक्चा χिस्टा बताना चाहता हूं शक्तिमान देख देखकर हिंदुस्तान के बच्चे पागल हो रहे मैं तुमको एक लड़के की कहानी सुनाता बोपाल नाम का एक शहर है मद्धिप्रदेश में उस बोपाल नाम के शहर के बाजू में एक गाउं है उस गाउं का नाम है सिहोर वहाँ एक 15 साल का लड़का रहता था और वो शक्तिमान देखकर पागल हो गया कैसे पागल हो गया वो बार-बार शक्तिमान देखता था बार-बार शक्तिमान देखता था एक दिन उस लड़के को ऐसा लगा कि ये शक्तिमान ऐसा आदमी है जब भी कोई संकट में फस जाता है तो उसको बचाने के लिए शक्सिमान आता है तो एक दिन उस लड़के ने क्या किया उसके माँ और पिताजी दोनों गाओं गए थे सबजी खरीदने के लिए लड़के ने घर का दरवाजा बन किया और अंदर से ताला लगा दिया रसोई घर में गया रसोई घर में से कैरोसिन आईल लेके आया रोकेल लेके आया और उसने अपने पूरे शरीर पर डाल लिया उसके बाद दियासलाई से उसने आग लगाई अपने कपड़ों में फिर वो जलने लगा जब वो जनने लगा तो उसमें चिलाना शुरू किया शक्तिमान आओ मुझे बचाओ अभी शक्तिमान कहीं होता तो आता देर घंटे तरफ तरफ कर वो बच्चा जल कर मर गया जब तक उसके माँबाप वापस लोते तक तक वो जल कर मर चुका था अभी सोचो कि शक्तिमान से कितना पागल बनते हैं बच्चे ऐसे ही मैं चंद्रपुर नाम के एक गाउ में गया था महराश्च्र में विदर्व में एक गाउ है चंद्रपुर छोटा सा जिला है वहाँ में एक विद्यार्थी से मिला उसकी उम्र है ग्यारे वर्ष और वो भी शक्तिमान देखकर पागल हुआ कैसे पागल हुआ वो ग्यारे वर्ष का जो विद्यार्थी है बार बार शक्तिमान देखता था एक दिन उसको इतनी उत्तेजना आई कि वो अपनी छट पर चड़ गया और जैसे शक्तिमान कूदता है गोल-गोल घूमते हुए वैसे कूद गया अभी सड़क पे गिरा उसके दोनों पैर तूट गए मैं जब उससे मिलने गया तो वो उसके दोनों पैर में प्लास्टर लगा हुआ था जो डॉक्तर उसका इलाज कर रहा था मैंने उससे पूछा कि ये ठीक होगा क्या डॉक्तर ने का राजी भाई कोई उम्मीद नहीं है इसके दोनों पैर हमेशा के लिए खराब हो गए चोट इतनी गहरी लगी है कि इसको पैरनिसिस हो गया है अब इसके पैर ठीक नहीं हो पाएंगे तो पूरे जिन्दगी के लिए वो लड़का शक्तिमान के चक्कर में बरबाद हो गया जब मैं उसके घर में गया तो उसकी मा रोती थी उसका बाप भी रोता था और मेरे सामने दोनों माबाप रोते थे और यह बोलते से राजी भाई अभी क्या बताएं हमारा तो यह अखेला बेटा था और इसकी भी जिन्दगी बेकार हो गई तो दोनों माबाप को मैंने डाखते हुए कहा कि तुमने जब अपने घर में टीवी खरीदा था और केबल कनेक्शन लगाया था तब यह ध्यान नहीं आया तुमको कि हमारा एक छोटा सा बेटा है वो बरबाद भी हो सकता अब क्यों रोते हो तो उसकी माने कार होते रोते राजी भाई अभी हम इसलिए रोते हैं कि आप तो पूरे देश में घूमते हैं आप एक काम करिएगा कि मेरे बेटे के साथ जो घटना हुई है वो बात आप सब बच्चों को बताईएगा ताकि कोई भी बच्चा शक्तिमान ना देखे तो देखोगे शक्तिमान अभी मैं तुमको एक और सच्चा किस्ता बताता हूँ कि टैनिविजन देखकर किस तरह से बच्चे पागल होते हैं पिछले साल एहमदाबाद शहर में एक साथ साल की बच्ची थी वो टीवी का जायराद देख देखकर कितनी पागल हुई उस बच्ची का एक भाई था उसकी उम्र की देड़ साल की तो उस देड़ साल के भाई को उस साथ साल की लड़की ने एक दिल वाशिंग मशीन में डाल दिया क्यों डाल दिया उस लड़की को ऐसा लगता था कि वाशिंग मशीन में कोई भी चीज दालो धुल कर साथ हो जाती है तो उसका बाद जो भाई था देर साल का वो थोड़ा काले रंग का था इसलिए उसने उसको वाशिंग मशीन में डाल दिया और उसने उसका बटन चला दिया और उसके बाद वो देर साल का बच्चा मर गया अभी सोचो कैसे पागल होते हैं बच्चा मैं तुमको मेरे शहर की एक घटना बताता हूँ मैं जिस इलहाबाद नाम के शहर में रहता हूँ वहाँ एक मेरे पडोसी का बेटा जिसकी उम्र थी मुश्किल से पांस साले पांस साल एक दिन वो भी पागल हो गया टीवी देख देख कर कैसे पागल हुआ वो पांस साले पांस साल का बच्चा था रोज तीवी देखता था दो गंटे तीन गंटे चार गंटे पांच गंटे रोज तीवी देखता एक दिन उस बच्चे को ऐसा लगा कि तीवी में जो कुछ दिखाते हैं वो तप तच होता तो उसमें क्या किया एक दिन वो अपनी छट पे चढ़ गया और उसने अपने पैर में रस्टी बांदी और छट पर से वो उल्टा कूद गया एक ठम तब का जाहरा पाता था उसमें एक बच्चे को दिखाते थे कि वो रस्टी बांद कर उल्टा कूद था खुद गया सब पर अभी वो तड़क पे गिरा उसका सिर्फ टा और वो मर गया ऐसे बच्चे पागल ओते हैं टी-वी देखकर और फिर भारत में ही नहीं अमरीका में भी बच्चे टी-वी देखकर पागल होते हैं भारत में कम अमरीका अमरीका में ज़्यादा पागल होते अमरीका में पिछले 35 वर्षों में तीवी देख देखकर 2 करोड बच्चे पागल हो गए और अमरीका में जो बच्चे पागल होते हैं उनकी तो तुम सोच भी नहीं सकते अभी तीन महीने पहले अमरीका की जो राजधानी है उसका नाम है वाशिंग अटन डी सी बहाँ एक दुरगटना हुई एक प्राइमरी स्कूल में दो विद्यार्थियों ने जिनकी उम्र थी 11 साल और 13 साल अपने ही स्कूल के पांच विद्यार्थियों का मरडर कर दिया राइफल से और अध्याफक उनको बचाने के लिए आया तो अध्याफक को भी गोली मार दिया उन बच्चों अभी 11 साल का लड़का और 13 साल का लड़का अमरीका में मरडर करता पुलिस में उन दोनों विद्यार्थियों को पकड़ा फिर पुलिस में उन से पूछा कि तुमने ये मरडर क्यों किया तो उन दोनों बच्चों ने का कि हम तो रोग सीवी पर ऐसा ही मरडर होते हुए देखते हैं तो हम ने तो वहाँ से सीखा और कर दिया अभी वो दुरगटना भारत में भी शुरू हो गई एक दिन ठाने में, ठाने का नाम सुना वो ठाने में एक 13 साल का विद्ध्यारती और एक साइब 14-15 साल का विद्ध्यारती उन्होंने अपने घर में काम करने के लिए आने वाली नौकरानी को जिंदा जला दिया यही ठाने में हुआ और वो लड़की जिसको जिंदा जलाया उसकी उम्रती 17 साल दोनों ने उसके हाथ फकड़ लिये फिर केरोसिन ओयल डाल दिया फिर आग लगा दी वो लड़की जल कर मर गई उन दोनों विद्ध्यारतीयों को भी पुलिस ने पकड़ा पुलिस ने पूछा तुमने क्यों जलाया दोनों लड़कों ने का कि हम तो सिनेमा में ऐसा ही देखते हैं बार बार तो हमने जला दिया फिर यहीं पर उल्हासनगर नाम का एक छोटा सा गाओ है उस उल्हासनगर में टीवी देख देखकर एक लड़का तो इतना पागल हुआ कि उसने अपनी सगी बहन और बहन के पती दोनों का मरडर कर दिया बरे भीड बरे चौराहे पर और उस लड़के को भी जब पुलिस पकड़ के ले गई तो लड़के ने का कि मैं इतना उस्तेजित हो गया था दो-तीन दिन से लगाता है और वो कोई ऐसी फिल्म देख रहा था जिसमें मरडर करने दिखाते थे तो उसके दिमास में इतना बैठ गया था मरडर करने की बाद कि फिर उसको होश नहीं रहा और उसने अपनी सगी बहन और बहन के पती का मरडर कर दिया पुलिस इस्टेशन के सामने मैं ऐसे ये तुमको और सक्की गटना बताता हूँ एक बार मैं सांगली गया सांगली महराश्र में ही है पच्चिम महराश्र में है कोलापुर जिले का एक छोटा सा गाउं है शायद सांगली अब खुद भी जिला बन गया होगा उस सांगली में क्या हुआ कि एक सत्रे साल की लड़की थी उसका नाम था अम्रता देश पांडे उसको एक चौबीस साल की लड़के में अठारे बार चाकू मारा पेट में और बस इस स्टेंड पर और बस इस स्टेंड पर चाकू मारते हुए हजारों लोगों ने देखा लेकिन सब इतने नपुनसक और कायर थे कि उस लड़के को पकड़ने की हिम्मत किसी में नहीं हुई और वो चाकू मार के भाग गया एक भाई को मैंने पूछा जब मैं सांग ली गया जो अमें घचना को देख रहा था मैंने का वो लड़का चाकू मार रहा था और तुम लोगों में किसी के मन में इतनी भी दया नहीं आई कि वो अकेली लड़की को बचाओ तो जो भाई ने मुझे जवाब दिया वो मेरे लिए बहुत शौकिंग था उतने का राजीब भाई टेलिवीजन पर रोज चाकू मारते हुए हम देखते है सिनेमा में रोज चाकू मारते हुए हम देखते है तो बार बार ये चाकू मारते हुए जब हम देखते है तो हमारे मन से चाकू मारने वाले के प्रती गरणा खतम हो जाती है तो हम पकड़े क्यों उसको से उस दिन मुझे समझ में आया कि बार बार जब हम हिंता देखते हैं बार बार जब हम वाइलेंस देखते हैं टेलिविजन पर वो चाय गोली मारने की हो चाय शाकू मारने की हो चाय किसी की हत्या करने की हो चाहे किसी को उपर से पटकने की हो यह बार-बार की जो वाइलेंस है बार-बार की जो हत्या है या बार-बार के हत्या के जो द्रक्षे है यह हमारे मन से दया खतम कर देते हैं करुणा खतम कर देते हैं प्रेम खतम कर देते हैं फिर असली जीवन में अगर यह दुरगटना हो जाए तो हमको कोई तकलीफ नहीं होती, हम बाजू से बचकर निकल कर चले जाते हैं। किसी की डेट बाडी पड़ी हुई हो, हम बाजू से बचकर निकल कर चले जाएंगे, यह सोचते हुए, अरे कौन सिर्दर दिलेगा। अभी तुम मुझे यह बताओ कि तुम को इंसान बनना है या जानवर। तो फिर टीवी देखोगे, सिनेमा देखोगे, हाथ उढ़ादो अब की बार। हम में से कोई भी टीवी नहीं देखेगा, सिनेमा नहीं देखेगा। क्योंकि यह टीवी और सिनेमा देखने से, ना तो हमारे जीवन का कोई फाइदा हो रहा है, ना हमारे जीवन में कोई भला हो रहा है। नुक्तान जादा से जादा हो रहा है, फाइदा इसका बिलकुल नहीं हो रहा है। और मैं तुमको एक बहुत गंबीर बात बताना चाहता हूँ कि ये टेलिविजन दुनिया की सबसे खराब मशीन है और ये मैं बोलता हूँ मेरी पूरी इंजिनिरिंग की पढ़ाई इसी टेलिविजन में हुई है उसके बावजूर मैं कहता हूँ कि इस दुनिया की सबसे खराब से खराब टेकनोलोजी क्यों तुमको एक बहुत गंबीर बात मैं समझाना चाहता हूँ अगर समझ में आ जाए कि जितनी देर हम बैठकर टेलिविजन देखते हैं उतनी देर हमारा दिमाग बंद रहता है हम कुछ सोच नहीं पाते हम कुछ सोच नहीं सकते दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जिसको करते हुए हमारा दिमाग बंद रहता हूँ हम जब सो जाते हैं तब भी दिमाग चालू रहता है और सोते समय जब दिमाग चालू रहता है तो उसी में फिर सपने आते दुनिया में ऐसा कोई आद्मी नहीं है जो सपना ना देखता हो हर एक्षी सपना देखता है इसका मतलब सोते हुए भी हमारा दिमाग चालू रहता है लेकिन टेलिविजन देखते हुए दिमाग बंद रहता है हम पुस्तक पढ़े पुस्तक पढ़ते हुए हम सोच सकते हैं कल्पना कर सकते हैं जैसे उधारन के लिए मानलो तुम कोई कहानी की पुस्तक पढ़ो और एक कहानी पढ़ो कहानी ऐसी होगी एक राजा था, एक राणी थी अब जैसे ही तुमने पढ़ा के एक राजा था, एक राणी थी तुरंट तुम्हारे दिमाख में कलपना आएगी राजा कैसा था, राणी कैसी थी, राजा का महल कैसा था, राणी का महल कैसा था वो रहते कैसे थे ये सारी कल्पना एक शह में आ जाती है मन में जब हम एक पेंटेंस पढ़ते हैं एक राजा था एक रानी थी लेकिन जब टेलिविजन देखते हैं तो ये सब कल्पना गायब हो जाती है ये कल्पना का आना और गायब होना दिमाग के चिंतन के साथ जुड़ा हुआ है अगर हमारा दिमाग सोचता रहेगा चिंतन करता रहेगा तो कल्पना आती रहेगी अगर दिमाग ने सोचना बंद किया चिंतन करना बंद किया तो कोई कल्पना नहीं आता सकती दुनिया में जिस व्यक्ति का दिमाग सोच नहीं पाता चिंटन नहीं कर पाता उसी को पागल कहते है तुमको मालूगा Medical Science में पागल की परिभाशा क्या है पागल की परिभाशा माने वो व्यक्ति जो सोच नहीं सकता विचार नहीं कर सकता जिसके दिमाग का चिंतन बंद हो जाता है वो ही पागल होता है तो जितनी देर हम तीवी देखते हैं हम खुद पागल होते क्योंकि हम सोच नहीं पाते क्योंकि हम चिंतन नहीं कर पाते और ये सोचना और चिंतन करना जो हमारा बंद हो रहा है यहीं सबसे बड़ा खत्रा है और मैं तुमको इससे भी जादा गहरी एक बात बताना चाहता हूँ कि हमारे दिमास में एक हाइपो थेलेमस नाम की चीज़ होती है और हाइपो थेलेमस के पास एक मैडुला नाम का पोर्शन होता जब हम टीवी देखते हैं तो उससे ने यह हाइपो थेलेमस और मैडुला दोनों काम करना बंद कर देते हैं अब मैं तुमको एक दूसरी बात बताता हूँ कि शरीर का कोई भी हिस्सा अगर हम उससे काम नहीं करवाएंगे और उससे काम नहीं लेंगे थोले दिन तुम उसको ऐसे ही रहने दो उस हिस्से में या तो सूजन आ जाएगी या वो काम करना बंद कर दे तुम एक दिन ऐसा छोटा सा प्रयोग करो कि एक हफसे तक अपने दाहिने हाथ को ऐसे ही लटका के रहना इसको उपर नहीं करना नीचे नहीं करना हिलाना नहीं बस ऐसी लटका के रखना तो तुमारे दाहिने हाथ में सूजन आ जाएगी क्यों तुमने काम नहीं लिया उस हाथ पे इसलिए वो सूजन आ गई हूँ ऐसे ही तुम पैर तुम एक हफ़ते के लिए विस्टर पर लेट जाओ पैर बिल्कुल मत चलाओ हिलाओ नहीं दुलाओ नहीं तुमारे पैर सूज जाएंगे फिर पैर से चल नहीं पाओ बैसे ही तुम बिस्टर पर लेट जाओ अपनी पीठ को बिल्कुल हिलाओ दुलाओ मत एक ही position में जैसे लेटे हो वैसे ही लेटे रहो तो तुमारी पीट में बड़े बड़े फोड़े हो जाएंगे बैड सोर हो जाएंगे क्यों होता है ये सब शरीर का कोई भी हिस्ता अगर हमने बेकार किया उससे कोई काम नहीं लिया तो वो सूजन आती है या तो उसमें स्वेलिंग आती है या तो वो बेकार होता या तो उसमें जंग लगती अब हम सोचें कि जितनी देर हम टीवी देख रहे है उतनी देर हमारा हाइपोसेलमस काम नहीं कर रहा हमारा मैडूला काम नहीं कर रहा तो उसमें भी सूजन आ जाएगी और उसमें अगर सूजन आई तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी तुमके कैंसर भी हो सकता हो सकता है तुम्हारा वो हिस्सा काच कर निकालना पड़ेगी और तब तुम्हारी जिन्दगी नरक हो जाएगी तो तुमने शुरू में तो मजे मजे में टीवी देखा लेकिन पता चला उससे तो गंबीर भी मारी हो गए और तुमको मैं एक बात और बताता हूँ टेलिवीजन जब चलता है तो उसमें से बहुत ही खतरना किरने निकलती है तुमने सूरज को उगते हुए देखा सूरज में से किरने निकलती है लेकिन दुपहर के अगर बारे बजे हो तो सूरज की तरफ आख करके देख सकते है नहीं देख सकते क्यों क्योंकि उसकी किरने इतनी तेज होती है कि आँख जलने लगती है जिस तरह से सूरज में से किरने निकलती है और आखों को जला सकती है वैसी ही किरने टेलिविजन में से भी निकलती है और वो भी तुमारी आखों को जला सकती जो किरने सूरज की रोचनी से निकलती है वो टेलिविजन से भी निकलती और टेलीविजन से निकलने वाली किरने भी तुमारी आँखों को जला सकती और तब तुमारी आँखें खराब हो सकती फिर हो सकता है तुमको दिखना कम हो जाए तुमको चश्मा लगाना पड़े तुमको आँखों में दर्द होने लगे तुमारे दिमास में भी दर्द होने लगे लगातार टीवी देखने से एक बहुत खतरना किसम का दर्द होता उसको कहते हैं माईग्रेन माईग्रेन ऐसा दर्द है जो आधे हिस्से में होता कभी भी राइट लेस्ट में होगा या लेस्ट कोर्शन में होगा कहीं भी हो तकता और माईग्रेन में एक बार फसे तो आसानी से इसका हिलाज भी नहीं हो एक और बड़ी संकट है टेलिविजन की कि जब हम सब लोग टेलिविजन देखते हैं तो आँखें फार फार कर देखते हैं एक मिनट के लिए भी हम हमारी पलक नहीं जपकाते आँखें फार फार के टीवी देखते रहते तुमको मालूम है कि हर एक सेकेंड में पलक जपकनी चाहिए नहीं तो आँखें खराब हो जाएंगी एक मिनट में कम से कम साथ बार हमारी पलक जपकनी चाहिए एक मिनिट में कम से कम साथ बार आँखें बंदो नी चाहिए लेकिन हम तो टीवी देखते हैं तो हो सकता आदा आदा घंटे तक आँखें पाड़े पाड़े देखते रहे क्योंकि हमारे मतलब का अगर कोई सीन आता है तो हम भूल भी जाते हैं कि आखें भी हैं हमारी तो तुम तो सत्यानाज कर रहे हो अपनी आखों का इसलिए टीवी देखोगे और ये जो बात मैं समझा रहा हूँ समझ के जाना और अपने घर में जाके अपने माँ पिसाजी को भी समझाना और ये टेलिविजन देखने का सारीरिक नुक्सान है मानिसिक नुक्सान है कमे का नुक्सान है दो दो घंटे तीन तीन घंटे हम टीवी देखते हैं मनलो रोज़वशन